Hello friends, welcome to the Knowledge Centre. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सभी states के Chief Ministers और governors, और साथ में सभी राज्यों की राजधानी और उनकी Vidhan Sabha Seats भी देखेंगे। सारा डेटा अपडेटेड है जनवरी 2023 का। तो चलिए शुरू करते हैं, हम स्टेट वाइज देखते हैं। सबसे पहले हमारा स्टेट है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की कैपिटल है हैदराबाद और यहाँ के Chief Minister हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी, जो कि Y S R C P party के हैं, युवजन श्रमिक रैतु कांग्रेस पार्टी। और यहाँ के governor हैं विश्वभूषण हरिचंदन और यहाँ की Vidhan Sabha Seats हैं 175। अगला स्टेट है हमारा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर और यहाँ के Chief Minister हैं पेमा खांडू, जो कि बीजेपी पार्टी के हैं और यहाँ के governor हैं बी डी मिश्रा और यहाँ पर 60 Vidhan Sabha Seats हैं। अगला स्टेट है हमारा असम। असम की कैपिटल है दिसपुर और यहाँ के Chief Minister हैं हिमंता बिस्वा शर्मा, जो कि बीजेपी पार्टी के हैं और यहाँ के governor हैं जगदीश मुखी और यहाँ पर 126 Vidhan Sabha Seats हैं। अगला स्टेट है हमारा बिहार और बिहार की कैपिटल है पटना और यहाँ के Chief Minister हैं नीतीश कुमार, जो कि रिकॉर्ड 8वीं बार मुख्यमंत्री बने हैं बिहार के और यहाँ के governor हैं फागू चौहान और यहाँ पर 243 Vidhan Sabha Seats हैं। अगला स्टेट है हमारा छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की कैपिटल है रायपुर और यहाँ के Chief Minister हैं भूपेश बघेल, जो कि कांग्रेस पार्टी के हैं और यहाँ के governor हैं अनुसुईया उइके और यहाँ पर 90 Vidhan Sabha Seats हैं। अगला स्टेट है हमारा गोवा। गोवा की कैपिटल है पणजी और यहाँ के Chief Minister हैं प्रमोद सावंत, जो कि बीजेपी के हैं। यहाँ के governor हैं पी एस श्रीधरन और यहाँ पर 40 Vidhan Sabha Seats हैं। अगला स्टेट है हमारा गुजरात। गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर और यहाँ पर Chief Minister हैं भूपेश बघेल, जो कि हाल ही में दिसंबर में हुए चुनाव में फिर से एक बार मुख्यमंत्री बने हैं और ये बीजेपी पार्टी के हैं और यहाँ के governor हैं आचार्य देवव्रत और यहाँ पर 182 Vidhan Sabha Seats हैं। अगला स्टेट है हमारा हरियाणा। हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़ और यहाँ के Chief Minister हैं मनोहर लाल खट्टर, जो कि बीजेपी के हैं और यहाँ के governor हैं बंदारू दत्तात्रेय और यहाँ पे 90 Vidhan Sabha Seats हैं। अगला स्टेट है हमारा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है शिमला और यहाँ के Chief Minister हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू, जो कि हाल ही में हुए चुनाव में बने हैं और यहाँ के governor हैं आर वी आर्लेकर और यहाँ पर 68 Vidhan Sabha Seats हैं, यानी 68 Vidhan Sabha Seats हैं हिमाचल प्रदेश में। अगला स्टेट है हमारा झारखंड। झारखंड की कैपिटल है रांची और यहाँ के Chief Minister हैं हेमंत सोरेन, जो कि जे एम एम पार्टी के हैं, यानी झारखंड मुक्ति मोर्चा और यहाँ के governor हैं रमेश बाइस और यहाँ पर 81 Vidhan Sabha Seats हैं झारखंड में।
अगला स्टेट है हमारा कर्नाटक। तो कर्नाटक की कैपिटल है बेंगलुरु और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं बसवराज बोम्मई, जो कि बीजेपी पार्टी के हैं, और यहाँ के governor हैं थावरचंद गहलोत। और यहाँ पे 224 विधानसभा Seats हैं कर्नाटक में। अगला स्टेट है हमारा केरल। केरल की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं पिनराई विजयन, जो कि सीपीआई पार्टी के हैं, सीपीआई मार्क्सिस्ट। और यहाँ के governor हैं आरिफ मोहम्मद खान। और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या 140 है। अगला स्टेट है हमारा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान और यहाँ के governor हैं मंगूभाई छगनभाई पटेल। और यहाँ पर विधानसभा सीट की संख्या है 230। शिवराज सिंह चौहान बीजेपी पार्टी के हैं, यहाँ पर भाजपा की सरकार है। अगला स्टेट है हमारा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल है मुंबई और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं एकनाथ शिंदे, जिन्होंने पिछली साल ही उद्धव ठाकरे की सरकार गिराकर अपनी सरकार बना ली। और यहाँ के governor हैं भगत सिंह कोश्यारी और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या है दो सौ अट्ठासी। अब देखते हैं मणिपुर। मणिपुर की कैपिटल है इम्फाल और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं एन बीरेन सिंह, जो कि भाजपा के हैं, बीजेपी के। और यहाँ के governor हैं ला गणेशन और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या है साठ। अगला स्टेट है मेघालय। मेघालय की कैपिटल है शिलोंग और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं कोनराड सांगमा, इससे पहले थे मुकुल सांगमा। और यहाँ के governor हैं बी डी मिश्रा और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या है साठ। कोनराड सांगमा एनपीपी पार्टी के हैं। यहाँ पे एनपीपी और बीजेपी का अलायंस है। एनपीपी यानी नेशनल पीपल्स पार्टी। उसके बाद हम देखते हैं मिज़ोरम। मिज़ोरम की कैपिटल है ऐजॉल और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं जोरमथांगा। मिज़ोरम जोरमथांगा, हम इसको ऐसे याद रख सकते हैं। और यहाँ के governor हैं डॉक्टर कंभापति हरिबाबू और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या है चालीस। उसके बाद हम देखते हैं नागालैंड। नागालैंड की कैपिटल है कोहिमा और नागालैंड के चीफ मिनिस्टर हैं नेफ्यू रियो और यहाँ के governor हैं जगदीश मुखी और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या है साठ। नागालैंड में एनडीपीपी और बीजेपी के अलायंस की गवर्नमेंट है अभी। इसके बाद हम देखते हैं उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक, जो कि तेईस साल से लगातार यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। सन 2000 में ये मुख्यमंत्री बने थे और अभी तक उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं। उसके यहाँ के governor हैं गणेश लाल माथुर और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या है एक सौ सैंतालीस।
उसके बाद है पंजाब। पंजाब की कैपिटल है चंडीगढ़ और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं भगवंत मान, जो कि दिसंबर 2022 में हुए विधानसभा चुनाव में यहाँ के मुख्यमंत्री बने हैं और ये आम आदमी पार्टी के हैं। और यहाँ के governor हैं श्री बनवारी लाल पुरोहित और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या है 117। अगला स्टेट देखते हैं राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल है जयपुर और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं अशोक गहलोत और यहाँ पर कांग्रेस की सरकार है, अशोक गहलोत कांग्रेस के हैं और यहाँ के governor हैं कालराज मिश्र। और राजस्थान में विधानसभा सीटों की संख्या है 200। 200 विधानसभा सीट हैं राजस्थान में। अब देखते हैं हम सिक्किम। सिक्किम की कैपिटल है गैंगटॉक और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं प्रेम सिंह तमांग, जिनको पी एस गोले नेम से भी जाना जाता है। और यहाँ पे governor हैं गंगा प्रसाद और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या है बत्तीस, जो कि पूरे भारत के सभी राज्यों में सबसे कम है। और प्रेम सिंह तमांग सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा पार्टी के मुख्यमंत्री हैं। उसके बाद देखते हैं हम तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल है चेन्नई और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं एम के स्टालिन, जो कि डी एम के पार्टी के हैं। और यहाँ के governor हैं आर एन रवि। और तमिलनाडु में विधानसभा सीटों की संख्या है दो सौ चौंतीस। उसके बाद हम देखते हैं तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल है हैदराबाद और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं के चंद्रशेखर राव और यहाँ के governor हैं डॉक्टर तमिलसाई सौंदरराजन और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या है एक सौ उन्नीस। और के चंद्रशेखर राव भारतीय राष्ट्र समिति पार्टी के मुख्यमंत्री हैं। इससे पहले इस पार्टी का नाम तेलंगाना राष्ट्र समिति था और जो हाल ही में बदलकर भारत राष्ट्र समिति हो गया है। अगला स्टेट देखते हैं त्रिपुरा। त्रिपुरा की कैपिटल है अगरतला और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं मानिक साहा, जो विप्लव कुमार देव के इस्तीफा देने के बाद नए मुख्यमंत्री बने हैं। और यहाँ के governor हैं सत्यदेव नारायण आर्य और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या है साठ और मानिक साहा बीजेपी पार्टी के हैं। उसके बाद देखते हैं उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी, जो कि हाल ही में दिसंबर 2022 में हुए विधानसभा चुनाव में एक बार फिर से उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री बने हैं और ये बीजेपी पार्टी के हैं। और यहाँ पर governor हैं लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या है सत्तर। उसके बाद है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ, जो कि बीजेपी पार्टी के हैं और ये लगातार दूसरी बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं। और यहाँ के governor हैं आनंदीबेन पटेल और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या है चार सौ तीन।
लास्ट है हमारा वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल की कैपिटल है कोलकाता और यहाँ की चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी, जो कि तृणमूल कांग्रेस की हैं। और यहाँ के governor हैं डॉक्टर सी वी आनंद बोस, जो कि हाल ही में नियुक्त किए गए हैं। और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या है दो सौ चौरानवे। तो आज की वीडियो यहीं ख़त्म होती है। और आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो लाइक करें और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।